बदलना कौन चाहता है? मजबूर कर देते हैं लोग।
हेलो ब्यूटीफुल पीपल, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो लेकर आई हूँ, हाजिर हूँ आप सभी के सामने फिर से pickacard reading लेकर। तो व्यक्ति अगर आज आपको इग्नोर कर रहे हैं तो इग्नोर करने के पीछे की वजह और आने वाले समय में ये व्यक्ति क्या करने वाला है, इसी पर जो है आज की हमारी अपडेटेड रीडिंग मैं कर रही हूँ, pickacard reading कर रही हूँ। तो पाइल दो रखे हुए हैं और पाइल में रखा हुआ है आपके उसी बंदे या बंदी की का जो है नाम का पहला अक्षर जिसे आपको चुनना है। तो क्या है हमारे पाइल नंबर वन में? पाइल वन में है A B D F H K M O P S V X और वाई। ये है हमारा पाइल नंबर वन, पहला पाइल ये है A B D F H K M O P S V X और वाई। पाइल नंबर टू है C E G I L J Q N R U T W और Z. C E G I L J Q N R U T W और जेड। आई होप आप, आपको जो है अपने, अपने पर्सन के नाम का पहला अक्षर दो पाइल में मिल गया होगा, तो आप जो है इसे सेलेक्ट कीजिए। तो चलिए इतना कहते हुए स्टार्ट करते हैं हमारी रीडिंग पाइल नंबर वन से। तो ये है हमारा पाइल नंबर वन जिन्होंने भी चुना है A B D F H K M O P S V X और वाई। पाइल नंबर वन पहला पाइल है। सबसे पहले शुरुआत इनकी एनर्जी देखकर ही करेंगे। कभी-कभी इग्नोर करने के पीछे ना गाइस एनर्जी भी होती है, ब्लॉकेजेस होते हैं, यानी कि इंसान खुद रुकावटें नहीं चाहता, पर कुछ-कुछ ऐसा हो जाता है ज़िंदगी में कि अपने आप बाधाएँ, रुकावटें, समस्याएँ खड़ी हो जाती है, जिसका फिर इलाज इंसान के पास नहीं होता है। आपको इग्नोर करने के पीछे की जो मेन वजह है वो वजह क्या है, <clears throat> क्या होगा उसके बाद आगे ये भी देखेंगे। ब्रोकन हार्ट, ओ वाह, नाइन की जो एनर्जी आई है आपके पार्टनर के लिए, इस व्यक्ति का तो दिल ही जो है <laughs> इस व्यक्ति का जो दिल है यहाँ पर देखिए कैसे जो है दो टुकड़ों में या दो हिस्सों में बटा हुआ नजर आता है। और जो आपको जो है यहाँ पर आँसू के जो ड्रॉप आपको दिख रहे हैं, ये एक्चुअल में जो है कोई पानी का कतरा या पानी की बूंद नहीं है, ये इस व्यक्ति के वो आँसू है जो भले ही आँखों से ना गिर रहे हो, भले ही आँखों में आपको इसके दर्द या बेचैनी नहीं दिख रही हो, पर इसका मन जो है बिल्कुल टूटी हुई जो है कंडीशन में टूटा हुआ अवस्था, जिसे हम कहते हैं ब्रोकन हार्ट, दिल ही टूट गया है इस व्यक्ति का। और दिल, दिल इस व्यक्ति का इस वजह से टूटा है कि हो सकता है कि जो रिलेशनशिप आप दोनों का रहा है उस रिलेशनशिप में जो है कुछ अच्छा ये व्यक्ति कर नहीं पाया, या रिलेशनशिप का संबंध जो है डायरेक्ट दिल से होता है, हार्ट से होता है, और हार्ट में ही अगर किसी व्यक्ति को तकलीफ हो रही है, दुख पहुंच रहा है, तो उसके पीछे रिलेशनशिप में ही हुई कुछ जो है कंडीशन है, रिलेशनशिप को ही लेकर कुछ ऐसा हुआ है जिसके वजह से ये व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा टूटे हुए अवस्था में, टूटे हुए मन के साथ जो है आपको अपनी एनर्जी बता रहे हैं कि मेरा दिल बहुत ही बीमार है, या मेरा दिल बहुत ही दुखी है, या मेरा दिल को जो है हीलिंग नहीं मिल पा रही, मेरे, मेरे दिल की जो अवस्था है वो बहुत नाजुक है। तो ये व्यक्ति अभी ब्रोकन हार्ट, टूटे हुए दिल के साथ जो है अपनी, अपनी ज़िंदगी में जो है अपनी ज़िंदगी को जी रहा है, या फिर कह लीजिए अपनी ज़िंदगी को बिता रहा है, या जैसे तैसे करके जो है अपनी ज़िंदगी में जो है ये व्यक्ति कॉम्प्रोमाइज़ करता हुआ जो है नज़र आया है। तो ब्रोकन हार्ट आपके इस बंदे की या बंदी की जो है एनर्जी नज़र आई है, दिल का टूटना। चलिए देखते हैं और क्या है। ये व्यक्ति आपको इग्नोर क्यों कर रहे हैं? कहीं ना कहीं प्यार में बहुत बड़ा चोट या घाव इस व्यक्ति को लगा है, इतना तो दिख चुका है। प्यार या रिलेशनशिप में चोट लगी है इस व्यक्ति को। एक ऐसा, ऐसा बीमारी जिसका इलाज शायद इस व्यक्ति को मिल नहीं पा रहा। वाह, messenger of water, five of earth, five of cups की एनर्जी है। कहा था ना मैंने कि दिल, दिल जो है सिर्फ धड़कने का काम कर रहा है इनकी ज़िंदगी में। उसके अलावा अगर मैं देखूं तो दिल से ही ये व्यक्ति बीमार, हार्ट चक्रा प्रॉब्लम है, हार्ट चक्रा ब्लॉकेजेस है, बहुत ज़्यादा इमोशनल है ये व्यक्ति। सॉरी, ये फाइव ऑफ अर्थ का कार्ड है, फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। हर्मिट आया है।
ये व्यक्ति आपको इग्नोर क्यों कर रहा है? स्टार भी आ गया, वाह। दो बड़े कार्ड्स, दो मेजर अरकाना यहाँ पर। <clears throat> बॉटम ऑफ द डेक में टावर का कार्ड आया है आपके लिए निकलकर। चलिए इस डेक से भी देखते हैं क्या निकल कर आता है। <clears throat> Nine of swords, sun, star, star भी है, सन भी है, king of cups, the fool. So I hope आपको अच्छे से कार्ड्स दिख ही रहे होंगे <clears throat> होंगे guys. Bottom of the deck में क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी निकल कर आई है। तो चलिए अब साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। आज एक्वेरियस की एनर्जी इंपॉर्टेंट है, वर्गो की एनर्जी इंपॉर्टेंट है, लियो की एनर्जी इंपॉर्टेंट है। तीन बड़े कार्ड्स मेजर अरकाना से मिले हैं आपको। इसके अलावा हमारे पास है water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक और मीन राशि, earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि। इसके बाद एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। और फायर साइन से लियो की एनर्जी ही जो है जबरदस्त यहाँ पर निकल कर आई है। तो ये व्यक्ति आपको क्यों इग्नोर कर रहे हैं, वजह क्या है? तो सबसे पहले तो वजह दोनों ही डेक में जो मास्टर कार्ड हमारा निकल कर आया है, एक तरफ क्वीन ऑफ सोर्ड्स निकल कर आया है, दूसरी तरफ टावर आया है। तो आप समझ लो कि ये जो आप दोनों का प्यार था, आप दोनों का भरोसा था, आप दोनों का जो यकीन था एक दूसरे के ऊपर, रिलेशनशिप जोड़ जोड़ते वक्त जो है बहुत ही मजबूत आप दोनों का रिलेशनशिप रहा है, ऐसा दिखता है। क्योंकि टावर जो है अभी तो गिरा है, पर उस वक्त जब आप दोनों एक साथ एक जर्नी में थे, आप दोनों एक साथ एक रिलेशनशिप में थे, तो आप दोनों एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा यकीन करते थे, प्यार करते थे और प्यार कर करके ही आप दोनों ने भरोसा कर करके ही इस इमारत को बनाया है। और इस इमारत का मतलब होता है रिश्ता। रिश्ता जितना मजबूत होगा उतना ही टिकेगा, है ना। पर यहाँ पर क्या दिख रहा है कि एक रिश्ता मजबूत बन भी गया, आप दोनों ने एक दूसरे पर ट्रस्ट भी कर लिया, आप दोनों को ऐसा लगता था कि ये रिलेशनशिप कभी भी टूट नहीं सकती या इसे कोई तोड़ नहीं सकता। यही भरोसा आपका इनके ऊपर था और वही भरोसा इन्होंने आपके ऊपर भी जो है किया था कि कुछ भी, कैसी भी सिचुएशन आ जाए, कुछ भी हो जाए ज़िंदगी में, हम दोनों कभी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे, हम दोनों जो है जिंदगी के आखिरी लम्हों तक एक दूसरे का जो है साथ निभाएंगे, पर ये वादा कहीं ना कहीं पूरा नहीं हो पाया। इस व्यक्ति ने आपको इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया, दिख रहा है यहाँ पर इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया है। क्यों दिख रहा है? क्योंकि यहाँ पर फुल का एक्शन हुआ है और जब इंसान फूल का ये जो है बेवकूफ बेवकूफियों वाला हरकत जब किसी के संबंध में कर देता है तो उसे हम उससे ही हम जो है पता लगा सकते हैं, समझ सकते हैं कि इस व्यक्ति की लापरवाहियां कितनी हुई है, है ना। इस व्यक्ति ने जरा सा भी ये नहीं सोचा कि मैंने या उन्होंने जो है कितना इन्वेस्ट किया है, कितना समय दिया है एक दूसरे को, हम दोनों ने जो है अपनी जिंदगी का महत्वपूर्ण लम्हा एक दूसरे के साथ बिताया है, कितना वक्त लगा होगा इस रिलेशनशिप को बनाने में, और एक झटका भी नहीं लगा इस रिलेशनशिप को तोड़ने में, क्योंकि टावर जो है टूटी हुई रिश्ते की जो है कहानी मुझे यहाँ पर बयां करती है। तो क्यों इस व्यक्ति ने जो जो आपसे कल तक प्यार किया करता था, जो व्यक्ति आपके आपको बिना देखे या आपसे बातें किए बिना इस व्यक्ति के मुंह से निवाला नहीं जाता था, ये व्यक्ति सो नहीं पाता था आपको देखे बिना, ऐसा इस व्यक्ति ने अचानक से अपना रुख क्यों मोड़ लिया, अपना अपने कदम क्यों जो है दूसरी जगह पर ये व्यक्ति लेकर चला गया, क्यों इसने ऐसी हरकतें कर दी? तो मेन इग्नोर करने की जो पीछे की वजह है वो है क्वीन ऑफ सोर्ड्स। और क्वीन ऑफ सोर्ड्स को ही मैं पूरा का पूरा जिम्मा यहाँ पर देना चाहूंगी कि इसी एक ताकत ने या इसी एक इंसान ने या इसी एक शक्ति ने जो है इस रिश्ते की बुनियाद को जो है हिला कर रख दिया, सब कुछ जो है तोड़ कर रख दिया। क्योंकि मैं यहाँ पर जो क्वीन ऑफ सोर्ड्स देख रही हूँ वो एक ऐसी ऐसा व्यक्तित्व है या एक ऐसा एक ऐसी इंसान है जो आपके पर्सन के प्यार को बिल्कुल नहीं समझ पाती कि इस व्यक्ति को किस चीज की जरूरत है। अभी अगर आपके पर्सन को मैं इमेजिन करूं या यहाँ पर देखूं तो वो मुझे इस जो है किंग ऑफ कप्स की एनर्जी में नजर आया है, जो ये बताता है कि इस व्यक्ति का प्यार कहीं ना कहीं जो है जो है डर के साए में चला गया है। इसने आपको इग्नोर किया है तो सिर्फ और सिर्फ इसी क्वीन ऑफ सोर्ड्स की वजह से। इसने अगर आपके साथ रिलेशनशिप तोड़ा है तो इसी क्वीन ऑफ सोर्ड्स की वजह से। आपके जिंदगी में या आपके पर्सन की जिंदगी में ये जो क्वीन ऑफ सोर्ड्स आई है वो कौन है, कौन है जो यहाँ पर इस कदर जो है आ, ऐसा रोल प्ले कर रहा है जिस रोल की वजह से मैं देख रही हूँ कि ये व्यक्ति आज जो है आपके लिए इतना ज्यादा तड़प रहा है, ये व्यक्ति आपसे प्यार भी कर रहा है, पर इस रिलेशनशिप को ये व्यक्ति बचा नहीं पाया क्योंकि टावर यहाँ पर तोड़कर जा चुका है, प्रेशर यहाँ पर हुआ है क्वीन ऑफ सोर्ड्स की वजह से, पर ये व्यक्ति प्यार कर रहा है आज भी आपसे। तो कहीं ना कहीं आप समझ जाओ कि यहाँ पर जो है डर के सामने जो है प्यार की हार हुई है। रिलेशनशिप टूटा है तो इसी डर की वजह से, रिलेशनशिप में ये व्यक्ति अगर आपको इग्नोर कर रहा है तो इसी क्वीन ऑफ सोर्ड्स की वजह से, जिसे आप जो है समझो या फिर आप अभी मैं जब आपको बता रही हूँ कि ये क्वीन ऑफ सोर्ड्स कौन है तो आपको समझना है कि आपके और इनके बीच में आने वाली जो ये दीवार है ये किसका नाम है। क्या ये व्यक्ति जो है अपने फैमिली से डरता है या अपने मदर से डरता है, या फिर ये अपने मदर को हर्ट नहीं करना चाहता, या फिर ये व्यक्ति आप दोनों के बीच की जो एक लंबी दीवार है, बहुत लंबी चौड़ी दीवार है जिसे हम कहते हैं परिवार या फिर ट्रेडिशन या फिर कल्चर या फिर धर्म या फिर जाति, कोई भी ऐसा कुछ यहाँ पर जो है डेफिनेटली क्वीन ऑफ सोर्ड्स ही नजर आया है जिसकी भेंट जो है ये प्यार वाला रिश्ता चढ़ गया। तो इग्नोर करने के पीछे की वजह भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि क्वीन ऑफ सोर्ड्स ही मेन वजह है और इन्होंने ही इस रिलेशनशिप को तोड़कर खत्म सा कर दिया है यहाँ पर। और आपके पोर्शन को अगर मैं देखूं तो ये देखो नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आ गया, थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आ गया है ना, और साथ ही साथ यहाँ पर फाइव ऑफ अर्थ का भी कार्ड आ गया। अब तीनों ही एनर्जीज यही बता रही है हमें कि बिल्कुल ये व्यक्ति जिंदगी में खुद को शायद कभी माफ नहीं कर पाएगा। ये व्यक्ति कभी भी अपने आप से नजरें मिलाकर ये व्यक्ति कभी भी अपने आप को देख नहीं पाएगा। ये व्यक्ति कभी भी जो है प्यार करने के लिए अब अपने आप को तैयार नहीं कर पाएगा। ये व्यक्ति इतनी बुरी तरीके से जो है हीन भावना या आत्मा आत्मा से जो है संतुष्ट नहीं है ये व्यक्ति। इस व्यक्ति को बस इसी बात का जो है हमेशा जो है तकलीफ हो रहा है, या ये व्यक्ति हमेशा उन्हीं चीजों को लेकर दर्द महसूस कर रहा है कि मैंने क्यों ऐसा कर दिया। क्योंकि नाइन ऑफ सोर्ड्स हमेशा इतिहास को ना बदल पाने वाली, इतिहास में हुई घटनाओं को ना जो है बदल पाने वाली एनर्जी, पास्ट में हुई जो भी चीजें हुई है आप दोनों के बीच में, उसको लेकर बार बार जो है सोचना, तड़पना, अपने आप को हर्ट करना, अपने दिल का दिल को दुखाना, है ना, यही चीजों को लेकर ये व्यक्ति खुद को कभी भी माफ नहीं कर पा रहा। नाइन ऑफ सोर्ड्स आप जानते हो क्या होता है। नाइन ऑफ सोर्ड्स का मतलब ही होता है कि कोई व्यक्ति है जो अपने आप से इतना नाराज है, कोई व्यक्ति है जो अपने आप से इतना दुखी है, है ना, कि वो व्यक्ति अपने आप को सुकून या फिर कह लीजिए ये व्यक्ति अपने आप को शांत जो है इन्वायरमेंट में नहीं रख पा रहा, ना सो पा रहा है, ना जाग पा रहा है, ना रो पा रहा है, ना कह पा रहा है, ना कुछ कर पा रहा है, ना कुछ बदल पा रहा है। तो इस तरीके की जो है इस व्यक्ति की हार्ट से जो है ब्लीडिंग हो रही है। हार्ट से ब्लीडिंग का मतलब खून जो है वो शरीर में तो बहता ही है, पर इसका तो मानो जैसे दिल ही दो टुकड़ों में बढ़ गया है। एक तरफ आप हो, एक तरफ क्वीन ऑफ सोर्ड्स है, दूसरी तरफ बिखरा हुआ ये रिश्ता है। तो जब इंसान इस तरीके से दो भाग में बढ़ जाता है, दो रिश्तों में बढ़ जाता है, दो जिम्मेवारियों में बढ़ जाता है, तो ऐसा इंसान जो है अपने लिए जो है माफी के अलावा कुछ मांग नहीं सकता। वही अवस्था यहाँ पर इस व्यक्ति की दिख रही है। फाइव ऑफ अर्थ यानी कि फाइव ऑफ पेंटिकल्स की जो एनर्जी आई है, बिल्कुल <clears throat> वही बता रहा है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स का मतलब क्या होता है कि किसी के द्वारा छुटका, किसी के किसी के साथ जो है एक बहुत ही एक बहुत ही रिलेशनशिप ऐसा था आपके साथ इस व्यक्ति का, जिसमें जो है ये व्यक्ति हमेशा किसी के साथ का अनुभव करता था। जैसे कि आप इनके साथ हमेशा हो, आप इनके हर हर घड़ी में इनके साथ हो, हर सेकंड में इनके साथ हो, कुछ भी हो जाए आपको आपको आकर बताना, कुछ भी हो जाए सबसे पहले आपको जानकारी करवाना, कुछ भी हो जाए, यानी कि सबसे ज़्यादा ज़िंदगी में जिस पर भरोसा किया था या सबसे ज़्यादा जिस इंसान को जो है इस व्यक्ति ने अपना माना था, वही इंसान जो है आज इसके पास इनके साथ नहीं है। तो ये एक जो है अपने आप को टोटली ये व्यक्ति डिवास्टेटेड कहते हैं ना कि मेरा तो अब कुछ बचा ही नहीं, मेरे मेरे पास तो अब कुछ रहा ही नहीं, मैं इतना ज़्यादा जो है गरीब अपने आप को मान चुका हूँ या मैं इतना गरीब हो चुका हूँ कि किसी को प्यार देने लायक तक जो है मेरे मेरे में वो क्षमता नहीं थी। तो इस व्यक्ति ने आपको प्यार देने में जो है ये व्यक्ति असक्षम रहा है, आपको <clears throat> रिलेशनशिप ऑफर करने में ये व्यक्ति असक्षम रहा है, रिश्ते को टूटने से बचाने से ये व्यक्ति असक्षम रहा है। तो इसको लग रहा है कि मैं तो इतना ज़्यादा जो है गरीब हो चुका हूँ कि मैं किसी के प्यार के बदले में उसे प्यार तक नहीं दे पाया, है ना। इस रिश्ते को टूटता हुआ मैंने देख लिया पर इस रिश्ते को मैं बचा नहीं पाया। तो ये व्यक्ति जो है आज आपके बिना अपने आप को ऐसा ही महसूस कर रहा है कि अब अकेले कैसे क्या करूँ, अब अकेले मेरे बस में कुछ है ही नहीं, मुझे तो वो छोड़कर जा चुकी है या वो अब मेरे साथ नहीं है, उसका जो है प्यार अब मेरे साथ नहीं है, तो किसका भरोसा अब मैं करूं। तो ये व्यक्ति अपने आप को बिल्कुल अकेला ही जो है पूरी दुनिया के सामने भी ये व्यक्ति अपने आप को अकेला महसूस कर रहा है। इतना ज्यादा इस व्यक्ति का अगर मैं सोच आपको बताऊं ना तो ये टोटली जो है टूटा हुआ ही जो है यहाँ पर नजर आता है। गरीबी का कार्ड होता है फाइव ऑफ अर्थ, या फिर कह लीजिए कि अकेलेपन का कार्ड होता है, या फिर किसी के साथ के लिए तड़पने वाला कार्ड होता है। किसी से किसी का मुंह तक देखना इस व्यक्ति को पसंद नहीं, किसी का चेहरा तक देखना इस व्यक्ति को पसंद नहीं है। ये व्यक्ति भले ही अकेले रह लेगा, ये व्यक्ति भले ही अकेले रो लेगा, पर किसी से जो है ये व्यक्ति मदद तक नहीं मांग रहा है, हेल्प तक नहीं मांग रहा है। इस तरीके से ये व्यक्ति आपको इग्नोर तो कर रहा है, पर इग्नोर करके देखो गाइज, इस व्यक्ति ने सबको इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया है। हाँ, लोग क्या करते हैं ना, यहाँ पर अपनी मनमानी करके खुश हो जाते हैं कि चलो देखो हमने तो वो कर लिया, हमने तो इसको कंट्रोल कर लिया, हमारी बात ये व्यक्ति मान रहा है तो ये लोग खुश हो जाएंगे। पर ऐसे लोग अपने स्वार्थ की वजह से ये नहीं देखते कि उनके बच्चे जो है किस कदर तड़प रहे हैं अंदर ही अंदर, अपना प्यार गंवा कर, अपना सब कुछ गंवा कर। एक इंसान के साथ इसने प्यार किया, एक इंसान के साथ इसने एक भरोसा बनाया, और वो भरोसा जो है चुटकी भर में इन लोगों के वजह से जो है इसे तोड़ना पड़ा। पर इन लोगों को, इन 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 बुरे लोगों को कभी भी इन अपने बच्चों की, अपनी औलाद की जो है खुशियां जो है दिखती नहीं है कि मेरा बच्चा जो है कितना रो रहा है, कितना तड़प रहा है, कितना अकेला हो गया है इस दुनिया में। इनको जो है ये सारी चीजें अकड़ के सामने या अपने अपने जो है आ, कहते हैं ना कि अपनी ऊंची शान के सामने जो है इन लोगों को किसी का दर्द दिखता नहीं है। पर ये व्यक्ति जो है बहुत ही परेशानी की हदों में है। हर्मिट भी आ गया है, जो एक यही यही इसी कार्ड को हर्मिट क्या दिखा रहा है कि ये व्यक्ति सिर्फ आ, मतलब ऐसा ऐसी अवस्था में है ना कि इसका तो इंसानों से जैसे मानो भरोसा टूट ही गया है, इंसानों से भरोसा टूट गया है, अपने फैमिली मेंबर्स से इसका भरोसा टूट गया है। ये व्यक्ति जो है सुनसान में रह लेगा, ये व्यक्ति जो है कहीं पर भी जो है चला जाएगा, निकल जाएगा घर से, है ना, जहां पर इसे टोकने वाला कोई ना हो, जिस इस, इसका हालचाल पूछने वाला कोई ना हो, निकल जाएगा घर से, कहीं पर भी बाइक लेकर निकल जाएगा, पैदल निकल जाएगा, सुनसान सी जगह पर जाकर अपना समय बिताएगा। यानी कि ये ज्यादातर इन्वॉल्वमेंट पसंद नहीं कर रहा। अभी के इस समय में ये व्यक्ति किसी की भी दखलंदाजी या फिर किसी से किसी का भी अपने लाइफ में आकर पूछना कि तुम कैसे हो, क्या हो, क्या कर रहे हो, इसे ये सारी चीज़ों से अपना ये सारी चीज़ें इसे बकवास लगने लगी है और ये व्यक्ति बिल्कुल अकेलापन ही जो है पसंद कर रहा है। हर्मिट इस व्यक्ति को बहुत सपोर्ट कर रही है, हर्मिट इस व्यक्ति को साथ दे रही है, हर्मिट इस व्यक्ति के दिल को सहला रही है, क्योंकि यहाँ पर घाव है, इसके दिल में बहुत बड़ा घाव लगा है, चोट लगा है और ये व्यक्ति आपके ही प्यार में जो है वो संतुष्टि महसूस करता है, क्योंकि किंग ऑफ कप जहाँ पर एक तरफ जो है दूसरों के बारे में सोचकर अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने की एनर्जी होती है, तो वहीं पर एक तरफ जो है ये व्यक्ति आपके बारे में सोचकर उसी बर्बाद ज़िंदगी को देखता है और आपका जो प्यार का जो मिठास है, आपका प्यार का जो एहसास है, इसे ज़िंदगी जीने का एक हौसला देती है। तो इग्नोर करने के पीछे की जो मेन वजह है वो मैं आपको बता चुकी हूँ। फूल भी आया है यहाँ पर जो ये बताता है कि जो काश, काश का जो एक शब्द होता है कि काश ऐसा ना हुआ होता, काश ऐसा ना किया होता, काश वक्त रहते ही जो है संभल गए होते तो शायद आज ये ज़िंदगी इतनी बर्बाद और अकेली काटनी नहीं पड़ती। तो फुल का एक्शन ये व्यक्ति ले, ले चुका है। अब बात करते हैं उस कार्ड के बारे में, क्या ये व्यक्ति आपको मांगता है, क्या ये व्यक्ति आपको चाहता है, आप इनके लिए कितना खास हो, आपकी अहमियत इनकी ज़िंदगी में क्या है। तो आपकी अहमियत इस इंसान की ज़िंदगी में दो है, एक आप इनके लिए वो तारा हो, है ना, जो कब टूटे और मेरी झोली में आकर गिरे, वो ये व्यक्ति सोचता है। दूसरा आप इनकी खुशी हो, सन का कार्ड खुशियों को दिखाता है। तो आपके लिए ये व्यक्ति दो ही चीज महसूस करता है कि काश जो किस्मत में मेरी नहीं है, <clears throat> जो जिसे मैं नहीं हासिल कर सकता, काश ईश्वर मुझे वो दे दे। यानी कि एक तारा, टूटा हुआ तारा इनकी झोली में अगर गिर जाए और उसमें आप हो तो इस व्यक्ति के लिए सबसे बड़ी खुशनसीबी वही होगी। दूसरा सन, यानी कि ये व्यक्ति आपसे जो है अपनी जिंदगी को सुधारना चाहता है, आपसे ये व्यक्ति जिंदगी में आगे बढ़ना चाहता है, आपसे ये व्यक्ति जिंदगी में खुशियां हासिल करना चाहता है, क्योंकि इस व्यक्ति का मन कहीं ना कहीं आप पर जाकर ऐसे जुड़ा है जो टूट नहीं पा रहा। इस व्यक्ति को लगता है कि जब तुम मिल जाओगे ना जिंदगी में, तभी मेरी ये गरीबी खत्म होगी, मुझे लगेगा कि मुझे सब कुछ हासिल हो गया। इस व्यक्ति को ये महसूस होता है कि आपके साथ अगर जिंदगी में ये व्यक्ति आगे बढ़ पाए, जिंदगी आपके साथ जी पाए, तो फिर जो है इस व्यक्ति को किसी चीज की तलाश होगी नहीं, इसकी तलाश खत्म हो जाएगी। तो आप इनकी जिंदगी में इनकी, इनका सपना और इनकी खुशियां आप में ही बसती है गाइस। पर यहाँ पर कहीं ना कहीं इस, इन लोगों ने जो है कुछ ऐसा ही जो है बहुत बड़ा कांड किया है या बहुत बड़ा खेल रचा गया है जिसकी वजह से ये व्यक्ति खुद को माफ नहीं कर पा रहा। आपके बिना ये व्यक्ति जो है अधूरा अपने आप को महसूस कर रहा है, अपने आप को गरीब लूटा हुआ खत्म हुआ सा महसूस कर रहा है। आपका प्यार और आपके कंधे की जरूरत इस व्यक्ति को महसूस हो रही है और ईश्वर से ही जो है ये व्यक्ति पुकार रहा है कि मेरी जिंदगी में ये दो चीजें मुझे दे दो क्योंकि इसकी मुझे सख्त जरूरत है। फ्यूचर के लिए भी मैं आपको कुछ बता दूं, यहाँ पर आया है सन का कार्ड, स्टार का कार्ड, यानी कि एक तो ये व्यक्ति जो मांग रहा है, जो भी इसकी ख्वाहिश है, जो भी इसकी डिजायर है, सपने हैं, वो ईश्वर इन्हें देंगे, ठीक है। ये तो बात बिल्कुल सोलह आने सच निकल कर आई है कि क्योंकि ईश्वर क्या देख रहा है यहाँ पर, ईश्वर इस व्यक्ति की मजबूरी भी देख रहा है, क्यों आपको इग्नोर कर रहा है या क्यों रिश्ता तोड़ा है, ये भी इसको ईश्वर को पता है, है ना। कि कोई इंसान ऐसे ही प्यार होते हुए भी ऐसे ही अगर मुंह फेर रहा है तो उसके पीछे कारण क्या है, उसके पीछे कारण तो ईश्वर देखेगा और ईश्वर इसे वो देगा जो इसकी इच्छा है, है ना। तो ईश्वर इसके इस फैसले को या इस इच्छा को जो है ईश्वर पूरी भी कर रहे हैं, साथ ही साथ सन भी भेज रहे हैं, यानी कि तुम्हें भी जिंदगी जीने का अधिकार है, तुम्हें भी परिवार बनाने का अधिकार है, तुम्हें भी प्यार पाने का अधिकार है, क्योंकि तुमने जो है बहुत सारा जिंदगी में कॉम्प्रोमाइज किया है दूसरों के लिए, तुमने जो है अपने प्यार की कुर्बानी दी है दूसरों के लिए, तो हम तुम्हारे इस त्याग का, बलिदान को जो है व्यर्थ जाने नहीं देंगे। हम भी तुम्हारी जिंदगी में तुम्हारी ख्वाहिशों को पूरी करेंगे, तुम्हारी जिंदगी में ढेर सारी खुशियां देंगे। तो ये व्यक्ति डेफिनेटली आपके प्यार के लिए रेडी है। ये मैं आपको कह रही हूँ कि रेडी हो रहे हैं, क्योंकि हर्मिट में हमेशा जल्दबाजी नहीं होती, आप जानते हो हर्मिट हमेशा प्रिपरेशन का कार्ड होता है, है ना, कि किसी की तैयारी चल रही है। जैसे हम एग्जाम से पहले घंटों घंटों तक पढ़ाइयाँ करते हैं, साल भर पढ़ाई करें ना करें, है ना, पर एग्जाम से कुछ दिनों पहले हम बहुत मेहनत लगाते हैं ताकि हम परीक्षा में पास हो सके। तो आपके पर्सन की भी प्रिपरेशन चल रही है, इस व्यक्ति की भी जो है खूबसूरत ढंग से चेंजेस हो रहे हैं, इनकी जिंदगी में बदलाव हो रहे हैं। तो आपको भी ये समझना है कि आपके पर्सन जो भी कर रहे हैं वो किसी और के बदौलत कर रहे हैं। इस व्यक्ति की मनमर्जी चल नहीं रही, इस व्यक्ति की इच्छाओं को जो है लोग समझ नहीं रहे, पर ईश्वर ने समझ लिया है। डेफिनेटली एक ना एक दिन जो है ये व्यक्ति फूल का, यानी कि जिस तरीके से इसने आपकी नहीं सुनी, किसी और की सुनी और इस व्यक्ति, इस व्यक्ति ने इस रिश्ते को तोड़ दिया, अब वैसा ही सेम समय चक्र बदल रहा है। यहाँ पर वही हो रहा है जो ये करके आ चुका है। अब ऐसा होने वाला है कि ये व्यक्ति जो है अपनी खुशियों को ही सबसे पहले प्रायोरिटी देगा, पर प्राथमिकता अपनी खुशियों को देगा, आपको देगा, इस रिलेशनशिप को देगा। और ये व्यक्ति जो है लीप ऑफ फेथ कहते हैं ना कि एक चांस तो ले लेते हैं भाई, एक बार करके देख लेते हैं भाई, अब एक बार अपने बारे में सोच लेते हैं, अपने प्यार के बारे में सोच लेते हैं, क्योंकि बाकी लोगों के बारे में मैंने इतना कर लिया है, इतना सोच लिया है, पर कोई भी जो है यहाँ पर सिर्फ अपने अपने बारे में, स्वार्थ के बारे में सोच रहा है, पर मेरे बारे में कोई नहीं सोच रहा। तो ये लीप ऑफ फेथ या फिर कह लीजिए ये जो एक्शन है ये व्यक्ति डेफिनेटली आपके लिए लेकर ही रहेगा। चलिए देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से क्या है। ब्रेक थ्रू, वही स्टार का जो कार्ड आया है, सन का कार्ड आया है, 11 नंबर आया है, जिसे हम कहते हैं यूनिवर्स का मिरेकल, जिसे हम कहते हैं एंजल्स का प्यार, जिसे हम कहते हैं विश फुलफिलमेंट, मैनिफेस्टेशन, दुआएं, जो भी आप कहते हैं। नंबर 11 अगर आपको बार बार दिख रहा है तो शायद हो सकता है कि अब आपके पर्सन के सामने जो प्रॉब्लम्स है, जो दुविधाएं हैं, ये निकल नहीं पा रहा, ये लोग इन्हें रोकते हैं, इनकी समस्याएं इन्हें रोकती है, कभी कुछ कभी कुछ हो, होता ही रहता है ज़िंदगी में, है ना, आपके सामने आने का, क्योंकि हार्ट चक्र ब्लॉकेज भी है यहाँ पर, जिसकी वजह से दिल की बातें कह नहीं पा रहा है ये आपसे। तो इन सारी चीज़ों से एक छुटकारा आपके पर्सन को एंजल्स दे रही है। कहने का मतलब है एक दरवाज़ा, एक ऑप्शन, एक अपॉर्चुनिटी इस व्यक्ति को, या फिर कह लीजिए एक सेकंड चांस इस व्यक्ति को डेफिनेटली दे रहे दे रहे हैं, ताकि ये व्यक्ति आपके लिए वो कर जाए जो ये व्यक्ति आज तक आपके लिए कर नहीं पाया है। तो चलिए और देखते हैं क्या है। सिक, ढूंढना। यहाँ पर गाइस मुझे एक कार्ड चाहिए था, दो कार्ड आए हैं। फ्लो नंबर टेन और नंबर टेन और नंबर नाइन की एनर्जी आई है निकलकर। पहले तो ढूंढो, अपने आप को ढूंढो, जिस चीज़ की तलाश आपको है पर आपको मिल नहीं रही है, ढूंढने पर वो आपको मिलेगा, ठीक है। तो आपको ढूंढने के लिए कहा गया है किस चीज़ की ज़रूरत महसूस होती है आपको अपनी ज़िंदगी में। दूसरा यहाँ पर आया है फ्लो, यानी कि बहते चले जाओ, जो ज़िंदगी में हो रहा है ना अभी, है ना, उसे पीछे मुड़कर मत देखो, पीछे भागने की कोशिश मत करो, आगे बढ़ते चले जाओ, आगे ही जो है आपको मंजिल मिलेगी। तो दो आपके लिए गाइडेंस आया है, एक है सीख, सीख ढूंढने के लिए कहा गया है, चाहे मन की शांति हो, चाहे अपने आप को हो, चाहे ईश्वर को हो, चाहे अपने रिश्ते को हो, है ना, उन चीज़ों को ढूंढो, जो तुम पाना चाहते हो। दूसरा फ्लो, यानी कि आगे बढ़ना है हमेशा, पीछे मुड़कर नहीं जाना। पीछे जाओगे तो और भी जो है आप, है ना, पता नहीं कहाँ पहुंच जाओगे, इसका कोई अंदाजा नहीं है। तो जो चीजें आपको मिल रही है उसी में जो है आपको बहते चले जाना है, है ना। क्या पता आगे आपके लिए कुछ सुनहरा भविष्य आपका इंतजार कर रहा है, क्या पता ईश्वर ने आगे रास्ते में जो है आपके लिए कुछ रखा है। तो इसलिए पास्ट में कभी भी जो है अटकना नहीं है, उलझना नहीं है, बस आगे की तरफ आपको बहते चले जाना है, बढ़ते चले जाना है। समझ गए? कुछ लोगों के लिए मैं एक और बात आपको कह दूं, यहाँ पर मुझे डव की एनर्जी नजर आई है और डव की एनर्जी हमेशा शांति का प्रतीक होता है, आप जानते हो। तो कहीं ना कहीं आप लोगों के मन में मैं देख रही हूँ कि आपके मन में बहुत ज्यादा उथल पुथल मची हुई है, शांति की तलाश आप कर रहे हो, शांत नहीं हो पा रहे हो, सुकून नहीं मिल पा रहा, दिमाग में हलचल है, दिमाग में खल, खलबली है, मन कहीं पर जो है उदास रहता है, मन को आप जो है शांत नहीं कर पा रहे हो। तो ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि ऐसे काम नहीं चलेगा, अपनी शांति को ढूंढो, किस चीज को करने में जो है आपको सुकून मिल रहा है, आपको जो है उसकी तलाश करनी है। चलिए आपके पर्सन की तरफ से इस डेक से देखते हैं कि वो आपको क्यों पसंद करते हैं, आपकी कौन सी हैबिट से, आपका कौन सा नेचर है जो इस व्यक्ति को अच्छा लगता है या पसंद आता है, देख लेते हैं। You hold me tight in your arms. तो यहाँ पर जो ये फाइव ऑफ, uh, पेंटिकल्स की जो एनर्जी आई थी ना, मैंने आपसे कहा था कि किसी का भरपूर साथ मिलने के बाद अचानक से वो साथ मिलना बंद हो जाए, किसी का प्यार मिलते मिलते वो प्यार मिलना बंद हो जाए, तो इंसान क्या करेगा, इंसान अपने आप को बिल्कुल अकेला महसूस करने लगेगा। तो देखो वही चीज नंबर सेवन की एनर्जी, नंबर सेवन खास हो सकता है, नाइन और टेन भी खास है आपके लिए। तो, अ, यहाँ पर कहा गया है you hold me tight in your arms, तुमने हमेशा मुझे गले से लगाया है। ये व्यक्ति कई बार रोया भी है गाइस आपके साथ ना, ये व्यक्ति कई बार इसने आंसू गिराए हैं आपके कंधों पर, कंधों पर। इस व्यक्ति ने कई बार आपको कसकर पकड़ा भी है, इसे सुकून मिलता है वहां पर आपके, आपके बाहों में। इस व्यक्ति को, इस व्यक्ति को रिलैक्स होता है, इस व्यक्ति को ऐसा फील, ये कोई रोमांस की वजह से आपकी बाहों में नहीं आता, ये व्यक्ति जब भी आपकी बाहों में आया है सुकून के लिए आया है। कहीं ना कहीं इस व्यक्ति के, इस व्यक्ति को एकदम हल्का महसूस होता है आपकी बाहों में आकर। तो क्या कभी इस व्यक्ति ने आपके साथ ऐसा किया है गाइस, जो यहाँ पर ये कह रहा है कि तुमने मुझे कई बार अपनी बाहों में कसकर भरा है, कसकर पकड़ा है, और इस व्यक्ति को जो है ये, ये चीज़ सबसे ज़्यादा शांति देती है, इस व्यक्ति को सबसे ज़्यादा खुशियाँ शायद आपकी बाहों में आकर ही मिलता है। समझ रहे हो गाइस, बहुत ही इमोशनल है ये व्यक्ति, क्योंकि यहाँ पर किंग ऑफ कप्स भी आया है और किंग ऑफ कप्स कहीं ना कहीं जो वाटर साइन की एनर्जी आई है, दिख रहा है कि एयर साइन बहुत है आज आपकी रीडिंग में, तो कहीं ना कहीं तलवार के सामने कटा है ये प्यार, तलवार की वजह से कटा है ये रिश्ता, तलवार की वजह से ये एक ऐसा इंसान जो आपके लिए पल पल तड़प रहा है, आपको प्यार देने के लिए ये व्यक्ति अपने आप को तैयार कर रहा है, आपके प्यार की वजह से ये व्यक्ति जी रहा है। ऐसे कठोर लोगों के बीच में रहकर भी जो है ये व्यक्ति आपको प्यार करता हुआ नजर आया है। तो आप खुद ही समझ लो कि तलवार की धार ने ही जो है कहीं ना कहीं इस व्यक्ति को सेक्रीफाइस करने पर मजबूर किया है, आपको इग्नोर करने पर मजबूर किया है, आपसे दूर होने पर मजबूर किया है। पर दूरी भी ऐसी दूरी जहां पर सिर्फ आपका ख्याल है, जहां पर सिर्फ आपके लिए प्यार है और आपके साथ खुशियों के लिए तरसता हुआ एक व्यक्ति नजर आया है। अब आप इसे किस ढंग से लेते हो, कैसे समझते हो, ये मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ। और अगर आप इस रीडिंग से कनेक्ट हो पाए हो तो डेफिनेटली इस रीडिंग को एक एक शेयर उन लोगों तक कर दीजिए जो शायद किसी से सच्चा प्यार तो कर रहे हैं पर शायद उनको भी जो है उनका प्यार मिल नहीं पा रहा, तो कुछ हीलिंग मिल जाएगी गाइस। तो इसी वजह से शेयर कर सकते हो तो कर देना। चलिए इतना कहते हुए रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. Pile number two C E G I L J Q N R U T W और जेड जिन्होंने भी चुना है। तो चलिए देखते हैं कि ये व्यक्ति आखिर आपको इग्नोर क्यों कर रहे हैं, वजह क्या है, कारण क्या है, क्या कोई प्रेशर है या अपनी ही मनमानी की है इस व्यक्ति ने, या फिर इस व्यक्ति का चरित्र कैरेक्टर ही कुछ ऐसा था कि ये लोगों की ज़िंदगी में तो आते हैं पर टिकने के लिए नहीं आते, स्टेबिलिटी देने के लिए नहीं आते, बस जो है अपनी मस्ती के लिए, मौज मस्ती के लिए आते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, कर्मा की वजह से कार्मिक अकाउंट में हो, हो जाता है ऐसा। पर वजह रियलिटी में क्या है इसे हमें चेक करना है, इग्नोर करने के पीछे की वजह। तो बिल्कुल लेटेस्ट अपडेटेड रीडिंग कर रही हूँ मैं इस टॉपिक पर। देखते हैं इनकी एनर्जी क्या है। Door to romance number thirty three की एनर्जी यहाँ पर आई है। देखिए गाइस, ये व्यक्ति आपको जितना भी इग्नोर कर ले, ये व्यक्ति जितना भी आपसे डिस्कनेक्ट होने की कोशिश करे, दूर भागने की कोशिश करे, कहीं ना कहीं इस व्यक्ति का जो मन है वो तो आपके ही पिंजड़े में है। ये तो वो एक पक्षी की तरह है ना, जिसे हम कहते हैं ना कि कैद करके हम पिंजड़े के अंदर डाल लेते हैं। तो इस व्यक्ति का मन, इस व्यक्ति का दिल, इस पिक्चर को आप देख लो ना गौर से कि एक पिंजड़े के अंदर एक दिल आपको नजर आएगा और ईश्वर आपसे कह रहे हैं, इसकी एनर्जी से निकला है ये, समझ रहे हो, इसकी रगों में बहता है ये एनर्जी कि ये इस व्यक्ति का जो मन है उसका जो पिंजड़ा है वो आप हो और ये व्यक्ति इस पिंजड़े से आज़ाद नहीं हो पाया है। कहने का मतलब है ये व्यक्ति आपके साथ ही रोमांस फील करता है, आपके साथ ही ये व्यक्ति प्यार फील करता है। इस व्यक्ति को बहुत इच्छा होती है कि जिस तरीके से पहले आप दोनों रोमांटिक पलों को जिया करते थे, एक दूसरे के करीब हुआ करते थे, एक दूसरे को प्यार से जो है छुआ करते थे, या एक दूसरे के करीब होते ही आप दोनों के बीच में जो है एक अजीब सा वातावरण बन जाता था, नज़दीकी बन जाती थी, वो एहसास ही कुछ और था। तो अगर आपको मैं सही शब्दों में कहूँ तो इनकी अभी अभी वर्तमान स्थिति ऐसी है कि इस व्यक्ति को ऐसा मन हो रहा है कि आपके पिंजड़े से, आपके दिल के पिंजड़े से ये आज़ादी चाहता ही नहीं, ये उड़ना नहीं चाहता, ये किसी और के बारे में सोचना नहीं चाहता, ये किसी को महसूस नहीं करना चाहता। इस व्यक्ति को सख्त से सख्त ज़रूरत है कि ये व्यक्ति आपके करीब आए। तो आपके और इनके बीच में जो नज़दीकी होने का जो एक ब्लॉकेज था, वो ब्लॉकेज यहाँ पर खुलता हुआ नजर आया है। देखिए दरवाज़ा था, खुल गया है और दरवाजे के बाहर एक पिंजड़ा है जिस, जिसके अंदर इसका दिल है और चाबी कहाँ पर है? चाबी है इसकी आपके पास। तो ये व्यक्ति बहुत जल्दी, सिर्फ ये नहीं कहूंगी कि इसकी इच्छा है आपके साथ रोमांस करने की, मैं ये कहूंगी कि आप दोनों के नज़दीक होने का जो पल है उसका जो है डोर ओपन अप हो चुका है, ब्लॉकेज खुल चुका है। आप दोनों के बीच में फिर से सद्भाव, आप दोनों के बीच में फिर से प्यार, आप दोनों के बीच में फिर से नज़दीकियाँ बढ़ने का दरवाज़ा खुल रहा है। तो डोर टू रोमांस इनकी एनर्जी से निकल कर आया है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छा एनर्जी, प्यार करने वालों के लिए ये एक बहुत अच्छा समय नजर आया है जो इनकी एनर्जी से दिखी है। चलिए देखते हैं इस डेक से, अब हम TAROT से देखते हैं कि क्या क्या है इग्नोर करने के पीछे की वजह पर। अब इग्नोर ज़्यादा नहीं, अब अब इस व्यक्ति को ना आपसे ज़्यादा दूर रहना नहीं पड़ेगा। ये व्यक्ति आपके लिए बहुत ज़्यादा रोमांस फील कर रहा है, लव फील कर रहा है। ये व्यक्ति आपके करीब आना चाह रहा है, आएगा भी, दरवाज़ा जो खुला है। दिल का देखो यहाँ पर हार्ट चक्रा ब्लॉकेजेस भी खुल रहा है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो दिल का यहाँ पर जो ताला लगा हुआ था वो ताले की चाबी देखो आप देख रहे हो खुल चुका है, ये पिंजरा खुल चुका है, समझ गए। हार्ट चक्रा ब्लॉकेजेस नहीं है। खुलकर प्रस्तुत होगा, खुलकर बोलेगा, खुलकर भावनाओं को एक्सप्रेस करेगा। प्यार है तो प्यार बताएगा, रोमांस है तो रोमांस बताएगा, फ्लर्ट करना है आपके साथ तो फ्लर्ट भी करेगा। आ, किसी भी तरीके से आपकी नज़दीकी, आपके साथ नज़दीकी बढ़ाने के लिए इस व्यक्ति का दिल का चक्रा जो है वो खुल चुका है। Let's see TAROT से क्या है।
Three of earth, eight of fire, Hierophant, wow, romance and marriage, love marriage. Honeymoon का तो कुछ संकेत नहीं है गाइस ये कहीं, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है। एक तरफ देखो रोमांस है, दूसरी तरफ लव मैरिज है, तो कहीं कहीं ऐसा लग रहा है कि शादी के बाद की जो, अ, हनीमून ट्रिप होती है, कुछ ना कुछ ऐसा आसार यहाँ पर नजर आया है। कुछ लकी लोगों का, अ, लक, कुछ लकी लोगों के लिए ये रीडिंग हो सकती है आज confirm. And we have five of water, which is the saddest, the baddest, the darkest energy of all tarot, है ना? आप जानते हो इस बात को। फाइव ऑफ वाटर यानी कि फाइव ऑफ कप्स। बॉटम में है टू ऑफ एयर यानी कि टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। क्यों कर रहा है ये व्यक्ति आपको इग्नोर? वजह क्या है? स्ट्रेंथ, मेजर अरकाना का स्ट्रेंथ आया है, मेजर अरकाना का हायरोफेंट आया है, चैरिट आ गया मेजर अरकाना का, ten of swords, five of cups. आज की डबल डुअल एनर्जी आई है। देखिए दोनों ही डेक से सेम एनर्जी आपके पर्सन की है। सबसे बुरी हालत, बहुत ही बुरी हालत, सबसे खस्ता हालत, क्योंकि दो आया है ये कार्ड, तो आप समझ सकते हो सबसे डार्क, सबसे उदासी, सबसे, अ, जो है मतलब इससे ज्यादा बड़ा दर्द नहीं होता किसी इंसान में। जब फाइव ऑफ कप्स का दो दो कार्ड अगर रीडिंग में आपको दिख जाए तो आपको समझ लेना है बॉटम ऑफ द डेक में टेन ऑफ वैंड्स की जो है एनर्जी निकल कर आई है। तो चले अब आपको साइन और एलिमेंट की तरफ हम लेकर चलते हैं। तो यहाँ पर आज क्या है, आज टॉरस की एनर्जी, कैंसर की एनर्जी, लियो की एनर्जी सबसे इंपॉर्टेंट हो सकती है। इसके अलावा हमारे पास एयर साइन है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक और मीन राशि। इसके बाद अर्थ साइन है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या और मकर राशि। फायर साइन भी है, लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि।
तो गाइस ये व्यक्ति आपको क्यों इग्नोर कर रहे हैं, क्यों ये व्यक्ति आपको ना सुनना पसंद कर रहे हैं, ना आपके साथ बोलना पसंद कर रहे हैं, क्यों रुखा रुखा सा कटा कटा सा बिहेव कर रहे हैं, क्यों आपको देख कर भी अनदेखा कर रहे हैं, क्यों अजनबियों की तरह ये व्यक्ति आपके साथ पेश आ रहा है। बहुत सारे सवाल है जो आपके मन में आते ही होंगे इस व्यक्ति को लेकर। और बाद में ये व्यक्ति क्या करेगा ये भी हम आपको आज बताएंगे। आपके लिए इतना खूबसूरत शगुन है ना आज, मैं क्या बताऊं गाइज। यहाँ पर ऐसे ऐसे कार्ड्स आए हैं जो सारे के सारे रुकावटों को तोड़ते हुए कार्ड्स आए हैं आज की एनर्जी में। जहां पर एक तरफ तो मैंने आपसे कह ही दिया कि यहाँ पर रोमांस आप दोनों के बीच में जो ये व्यक्ति फील कर रहा है कि आपके साथ आकर क्लोज हो, नजदीक हो, रोमांस करे, आपको आपको जी भर के देखे, आपको जी भर के प्यार करे, आपके आपके साथ जी भर के नजदीक ये व्यक्ति हो। जो ये व्यक्ति चाह रहा था उसकी ये इच्छा पूरी भी हो रही है, क्योंकि डोर टू रोमांस यानी कि दरवाजा खुल रहा है, ब्लॉकेजेस आपके और उनके बीच में प्यार का जो ब्लॉकेजेस था वो खुल रहा है, हार्ट ओपन अप हो चुका है, हार्ट चक्र ओपन अप हो चुका है। साथ ही साथ दूसरे ऐसे कार्ड्स आए हैं जो ये बताता है कि जितना इग्नोर किया है अब जो है ये इग्नोरेंस खत्म होगी, क्योंकि हमारे पास देखो eight of fire, eight of fire का मतलब क्या होता है, एट ऑफ वैंड्स का कार्ड होता है जो कम्युनिकेशन को दिखाता है, नजदीक आने को दिखाता है, बात करने को दिखाता है, जी भर के जो है बतियाने को दिखाता है, जी भर के जो है अपने मन की भावनाओं को जताने को दिखाता है। रुकावटें खुलने की एनर्जी होती है, चाहे वो मिलने को लेकर रुकावट हो, बात करने को लेकर रुकावट हो, आप दोनों के रिलेशनशिप की, की जो प्रॉब्लम्स है उसको लेकर रुकावट हो, तो ब्लॉकेजेस भी यहाँ पर खुल रहे हैं। तो बहुत अच्छा जो है रीडिंग निकल कर आया है आज पाइल नंबर टू आप, आप लोगों के लिए। तो चलिए सबसे पहले तो बताएं कि रुकावट हुई किस वजह से है, कारण क्या है। बहुत सारे कारण यहाँ पर निकल कर आए हैं जिसके बारे में मैं आपको एक एक करके बताऊंगी। देख लेना कि किसके साथ कौन सा कारण मैच होता है। सबसे पहले यहाँ पर आज मुझे तीन कारण, ज्यादा बड़े जो है तीन कारण नजर आए हैं। एक तो इस व्यक्ति की फितरत या कह लीजिए इस व्यक्ति की नीयत में ही कुछ गलतियां थी, जैसे कि टेन ऑफ सोर्ड्स आया है। ये तो क्या होता है ना कि अपने पार्टनर से छुप छुप कर कुछ गलतियां करते चले जाना, अपने पार्टनर से नजरें छुपा कर कुछ और करते चला जाना, जैसे कि आपको उसकी खबर नहीं, आपको उसकी जानकारी नहीं। अगर आप किसी से प्यार करते हो तो उसे कभी कुछ छुपाओगे नहीं, चाहे आप सही कर रहे हो चाहे आप गलत कर रहे हो। पर ऐसा लग रहा है कि इस व्यक्ति की नीयत में कहीं ना कहीं खोट थी, या इस व्यक्ति को जो है आपसे हमेशा चीजों को छुपाना ही पसंद आता था। इन्होंने हो सकता है कि आपसे अपना जो है किसी और के साथ नजदीकी वाला रिश्ता छुपा लिया, हो सकता है कि किसी और के साथ अफेयर में जाकर ये व्यक्ति आपके पीठ पीछे कुछ करतूतें करता चला गया, है ना, आपको आपके भरोसे को तोड़ता चला गया। मतलब इनकी ही कैरेक्टर में या नीयत में खोट थी, है ना, ऐसा लग रहा है, जिसके वजह से एंडिंग हुई है। दूसरा एक कारण मैं आपको बता दूं, मतलब चरित्र से बलवान नहीं था ये व्यक्ति। अगर टेन ऑफ सोर्ड्स को हम कहें, है ना, कि धोखा देना होता है, पीछे से वार करना होता है टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। पर जरूरी नहीं कि सभी लोग चरित्र की वजह से ही पीछे से धोखा देते हैं, है ना। पर अगर कोई पार्टनर आपके साथ लॉयल नहीं है, वफा नहीं कर रहा, तो उसके पीछे छुपाने की क्या वजह है? अगर कोई छुपा रहा है तो उसके पीछे इसका मकसद ब-, जरूर कोई बुरा मकसद रहा होगा। तो एनीवेज यहाँ पर एक टॉपिक, एक, एक कारण निकल कर आया कि ये व्यक्ति आपके साथ कभी सिंसियर तरीके से, लॉयल तरीके से पेश नहीं आ पाया, आपके पीठ पीछे सब कुछ करता चला गया। दूसरा कारण निकल कर आया इस व्यक्ति की कमजोरी। हो सकता है कि इसकी आर्थिक अवस्था कमजोर थी, हो सकता है कि इसकी पारिवारिक अवस्था कमजोर थी, हो सकता है कि इसकी खुद की अवस्था कमजोर थी कि ये व्यक्ति कभी भी अपने आप को जो है, अपना साहस, अपने मन के अंदर का साहस जो लव मैरिज करने के लिए चाहिए होता है ना, वो साहस, वो दम इस व्यक्ति के अंदर नहीं था, है ना। क्योंकि कमजोरी की अवस्था इस व्यक्ति की हो सकती है। स्ट्रेंथ का कार्ड यही बताता है, है ना, कि कोई व्यक्ति है जो अपने आत्मबल से ही कमजोर है, जो आत्मा से ही स्वीकार नहीं कर पा रहा कि मैं कर पाऊंगा, है ना। इंसान एक बार ठान ले कि मैं कर पाऊंगा, मुझसे हो पाएगा, तभी जाकर वो किसी नतीजे तक पहुंच पाता है। पर इस व्यक्ति की अगर आप स्ट्रेंथ की बात करें तो वो बहुत ही नाजुक, बहुत ही कमजोर, बहुत ही कोमल अवस्था की नजर आती है कि ये व्यक्ति आपके लिए लड़ नहीं पाया, ठीक है। ये दूसरी अवस्था निकल कर आई है कि कमजोरी इस व्यक्ति की रही होगी। तीसरा अब मैं आपको उदाहरण देती हूँ कि यहाँ पर आया है टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड। टेन ऑफ वैंड्स की एनर्जी बताती है इसके ऊपर बोझ बहुत है, आर्थिक बोझ है, पारिवारिक बोझ है, इस व्यक्ति के ऊपर बहुत सारी जिम्मेवारियों का बोझ है, काम का सिलसिला हो, पढ़ाई का सिलसिला हो, घर का सिलसिला हो, या फिर कहते हैं ना कि दुनिया का जो है दस्तूर ऐसा ही होता है कि हम बच्चे पैदा इसीलिए करते हैं ताकि वो हमारा भार उठा पाए, वो हमारी देखरेख कर पाए। ये एक्सपेक्टेशन करना बुरी बात नहीं है, हर माँ बाप को या हर अपने अपने लोगों को अपने बच्चों से एक्सपेक्टेशंस होती है। पर यहाँ पर तो कुछ और ही कहानी चल रही है, यहाँ पर तो बहुत ही ज्यादा ओवर प्रेशर इस व्यक्ति के ऊपर चल रहा है। टेन ऑफ वैंड्स यानी कि हमेशा इस व्यक्ति के ऊपर कुछ ना कुछ ऐसा थोप दिया जाता है, लाद दिया जाता है, ऐसा इस व्यक्ति को जो है इतना दबाया जाता है कि ये व्यक्ति कभी भी खुद के बारे में या खुद की जिंदगी के बारे में, खुद के प्यार के बारे में, अपने फैसलों के बारे में ये कभी भी जो है आ, कर नहीं पाता, खुद के लिए ये व्यक्ति जी नहीं पाता। तो तीन कारण यहाँ पर निकल कर आए हैं। चौथा कारण भी यहाँ पर निकल कर आया है कि इस व्यक्ति ने आपको इग्नोर क्यों करना स्टार्ट कर दिया। तो ये व्यक्ति चाहता था कि आप इनके दिल की रानी, आप इनकी जिंदगी की रानी, आप इनकी जिंदगी को रूल करने वाली, आप एक मालिकाना हक है ना, कहते हैं ना कि जिससे हम प्यार करते हैं उसे अगर हम पा ले, है ना, लव मैरिज अगर सक्सेसफुल हो जाए तो उससे बड़ी ब्लेसिंग कुछ नहीं होती कि जिसे चाहा उसे पाया। पर यहाँ पर नजर आता है कि ये लव मैरिज ही एक ऐसा बाधा या एक ऐसी रुकावट बन गई आप दोनों के रिलेशनशिप में, जिसे जो है ये व्यक्ति पूरा करने से पहले ही कमजोर पड़ गया। ये व्यक्ति इस लव मैरिज की सपने को जो है ये व्यक्ति पूरा नहीं कर पाया। तो लव मैरिज भी एक बहुत बड़ी अड़चन यहाँ पर नजर आती है, जिसे शायद जो है किसी और से स्वीकृति नहीं दी गई या इस इस लव मैरिज को जो है अप्रूवल नहीं मिल पाया, इस व्यक्ति को स्वीकृति नहीं मिल पाई, किसी और के नज़र में खटक गया ये प्यार या किसी की नज़र में खटक गया ये रिश्ता। तो यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें निकल कर आई हैं जो मैंने आपको बता दी है। इग्नोर करने के पीछे का जो कारण है, वजह है, इग्नोर भी कैसे किया है ये भी मैं बता दूं। देखो यहाँ पर एट ऑफ फायर ही उस सवाल का जवाब है कि इस व्यक्ति ने आपको इग्नोर कैसे करना स्टार्ट कर दिया। धीरे धीरे ये व्यक्ति जो है <clears throat> आपसे कॉन्टैक्टलेस होता चला गया, धीरे धीरे इस व्यक्ति ने आपसे बातचीत करना बंद कर दिया, धीरे धीरे हो सकता है कि ये व्यक्ति आपके संपर्क में आना इसने छोड़ दिया, आपके हर जवाब का सवाल का जो है जवाब उल्टे सीधे अर्थों में देने लगा, ये आपके सवालों को इग्नोर करने लगा, ये आपसे मिलने से इग्नोर करने लगा, ये आपको फिर धीरे धीरे इसने आपको ब्लॉक करना स्टार्ट कर दिया, कम्युनिकेशन में ब्लॉक कर दिया, कॉल्स पर ब्लॉक कर दिया, मैसेज पर ब्लॉक कर दिया। ये व्यक्ति जो है आपसे दूर होता चला गया। और वजह क्या है, वजह मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। हो सकता है कि ये व्यक्ति दो चीजों में इतना फंसा हो फंस गया कि उसे जो है उससे निकलने का कभी भी रास्ता समझ में ही नहीं आया, क्योंकि टू ऑफ एयर यहाँ पर बॉटम में रूल कर रहा है, जो ये बता रहा है कि कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन, प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम, समस्या ही समस्या, और उन समस्याओं का जो है कोई भी समाधान इस व्यक्ति को मिला नहीं और ये व्यक्ति समाधान कर भी नहीं पाया। फैसले लेने में हमेशा जो है इस व्यक्ति को तारे नजर आते हैं। जी हाँ, वे फैसले में भी ये व्यक्ति ना बहुत कमजोर नजर आता है। इस व्यक्ति का फैसला या तो हमेशा दूसरों के लिए होता है या फिर हमेशा गलत होता है। अगर आपके लिए फैसला लेने का अगर मैं यहाँ पर बोलूं कि आपके लिए इसने क्या फैसला लिया है, तो आपको तो हमेशा बीच में ही इस व्यक्ति ने रख छोड़ा है, है ना, क्योंकि टू ऑफ सोर्ड्स हमेशा दो चीजें और दो चीजों के बीच में चयन ना कर पाना, चुनाव ना कर पाना, दो चीजों के बीच में जो है अपने फैसले को पेंडिंग रख देना कि बाद में लेंगे फैसला, जब चीजें ठीक होंगी तब लेंगे फैसला, जब स्थिति सुधरेगी तब लेंगे फैसला, अभी के लिए जो है ना इधर के ना उधर के, और आप, आपको भी जो है बीच में बिल्कुल लटका कर छोड़ दिया है इस व्यक्ति ने। तो इसी वजह से जो है गाइस बहुत सारे जो है प्रॉब्लम्स यहाँ पर खड़ी हुई है आप दोनों के बीच में। अब बात करते हैं सॉल्यूशन क्या, तो क्या ये व्यक्ति आपको ऐसे ही हमेशा इग्नोर करेगा? देखो पार्टनरशिप भी की है इसने कहीं और जाकर। थ्री ऑफ अर्थ का कार्ड यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स को दिखाता है, यानी कि आपकी आंखों के सामने, आपकी आंखों के सामने इस व्यक्ति ने जो है अपने जीवन का अधिकार किसी और को दे दिया। आप चाहते थे कि इस व्यक्ति की जिंदगी का जो पतंग है उस पतंग की डोर आपके हाथ में हो, आप वो जहां बहकर जाए आप उनके साथ साथ चलो, है ना। पतंग की डोर जानते हो ना कि आप जब तक कटती नहीं है उसी हथेली पर होती है, उसी पतंग और डोर का साथ हमेशा होता है। तो आप चाहते थे कि इस इंसान की जिंदगी का हर फैसला आपके लिए हो या आपके साथ हो, आप दोनों मिलकर डिस्कस करो, पर आपकी आंखों के सामने ही इस व्यक्ति ने वो हक किसी और को जाकर दिया है, है या नहीं? Three of pentacles third party हमेशा यहाँ पर मौजूद नजर आती है। तो बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पर गाइस जिसने जो है इस व्यक्ति को आपको इग्नोर करने पर मजबूर किया है। प्यार चाहता था, मैरिज करना चाहता था, कर नहीं पाया, तो सबसे सही और सरल तरीका क्या होता है, ब्लॉक मार दो, कॉन्टैक्टलेस हो जाओ, कॉल पर इग्नोर कर दो, मोबाइल नंबर चेंज कर दो, है ना, सिम चेंज कर दो, या फिर कहते हैं ना कि अपना दूसरा आईडी बना लो, है ना, डीएक्टिवेट कर दो अपने सारे के सारे अकाउंट्स को, व्हाट्सएप को डीएक्टिवेट कर दो, फेसबुक को कर दो, किसी अननोन तरीके से फिर जो है अपना आईडी बनाकर चलो। तो इस तरीके से इस व्यक्ति ने आपको बहुत दुखी किया है गाइज, बहुत दर्द दिया है, ये तो साफ-साफ नजर आ ही चुका है। अब बात करते हैं होगा क्या आगे। एक तो आपको ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ कि ब्लॉकेजेस यहाँ पर खुला है। इस इंसान के जो दिल की जो चाबी है वो आपके हाथ में है। ये व्यक्ति बहुत रोमांस लेकर जो है आपकी ज़िंदगी में आ रहा है। दूसरा पछतावा भी है, देखो टेन ऑफ सोर्ड्स का पछतावा है, यानी कि घाव है, तकलीफ है, दर्द है, जो किया, जो ना करना था, जो कभी सोच नहीं सकते थे, ऐसा इस व्यक्ति ने आपके साथ बेवफाई किया है। उन सारी चीज़ों का अफसोस है, एंडिंग होने का अफसोस है, कैसे बिगनिंग किया जाए उसके रास्ते नहीं दिख रहे, नहीं सूझ रहे, समझ नहीं आ रहा। और यही टेन ऑफ सोर्ड्स दो हिस्सों में बटा हुआ है। यहाँ पर एक है फाइव ऑफ वाटर इधर, फाइव ऑफ वाटर उधर, दोनों ही तरफ ये दिखता है कि बेवफाई की इतनी इंतहा लांग थी इस व्यक्ति ने कि अब जो है खुद कतरों में जिंदगी जीने पर मजबूर हुआ है। फाइव ऑफ कप्स यानी कि इस तलवार की जगह अगर आपको प्यार दे दिया होता तो कैसा होता। अभी ये इस तन्हाई में अकेले में सोच क्या रहा है, यही तो सोच रहा है कि मैंने दस तलवारों का उपहार देने के बजाय अगर मैंने उस समय उसे है ना दस कप दे दिया होता, फाइव प्लस फाइव टेन है कि नहीं, फाइव प्लस फाइव टेन, तो ये टेन कप अगर मैंने उसको इस तलवार के बजाय दे दिया होता तो आज जो है उस टेन ऑफ कप्स के साथ मैं उसके साथ जिंदगी जी रहा होता, मैं उसके साथ घर बसा चुका होता, मैं उसके साथ एक बहुत खूबसूरत रिलेशनशिप, एक संबंध में होता जहां पर शक की गुंजाइश नहीं होती, जहां पर धोखे की गुंजाइश नहीं होती, जहां पर फिर जो है हमारा एक बहुत शांत सुकून भरा परिवार होता। तो ये व्यक्ति आज इस अकेलेपन में, तन्हाई में यही सोच रहा है कि मैंने जो देना था मैं वो दे नहीं पाया, जो मुझसे हो गया उसका आप कोई पछतावा करके भी फायदा नहीं है, उसका जो है अब वापसी भी नहीं है। एंडिंग यहाँ पर इतनी दर्दनाक हुई है कि उस एंडिंग को आप कैसे बिगनिंग में बदला जा सके इसका भी कोई जो है मुझे रास्ता नहीं सूझ रहा। टू ऑफ एयर यहाँ पर आया है, टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी यहाँ पर आई है। तो ये व्यक्ति करे तो क्या करे, इस व्यक्ति को आपका, आपका ना होना इस व्यक्ति को कहीं ना कहीं जो है अकेला कर रहा है। ये व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने आप को जो है खोता चला जा रहा है, अपने आप को ये व्यक्ति भूलता चला जा रहा है। इस कदर जो है इस व्यक्ति को आपके प्यार की जरूरत महसूस हो रही है। थ्री ऑफ अर्थ आया है जो ये बताता है कि जैसे आपके सामने ये व्यक्ति आपको छोड़कर किसी और के पास गया था, अब समय आया है कि ये व्यक्ति उन लोगों के सामने, उनकी आंखों के सामने, चाहे झूठ बोलकर हो, चाहे जो है कुछ भी कुछ भी बोलकर हो, है ना, ये व्यक्ति उनकी आंखों के सामने उनका साथ, उनका पार्टनरशिप, उनका घर, उनका बिजनेस सब कुछ छोड़कर आपके पास आ रहा है गाइस। ये होता है ना कि आप जब इंसान को इंसान नहीं समझकर हाथों की कठपुतली और खिलौना समझकर आप खेल खेलते हो ना, तो आपको फिर आना उन्हीं के शरणों में होता है जिसे आप ठुकरा कर जाते हो। तो इस व्यक्ति की हालत भी आज वही है कि इसने आपको ठुकराया है ना, आपको इग्नोर किया। इस व्यक्ति ने दूसरों के लिए या कह लीजिए खुद की ही अपनी ही तमाम प्रॉब्लम्स की वजह से या अपनी ही लूज कैरेक्टर की वजह से, है ना, इस व्यक्ति ने जो है जो किया था, अब उसे जो है उसी रास्ते से वापस आना होगा आपकी तरफ, ताकि ये व्यक्ति जो है उन चीज़ों का हिसाब आपको दे सके जो अब बेहिसाब सा नजर आता है। बेहिसाब दर्द है, बेहिसाब चोट है यहाँ पर, बेहिसाब जो है इस व्यक्ति का, इस व्यक्ति की गलतियां हैं जिसे शायद माफ़ी देना भी बहुत मुश्किल होगा आपके लिए। पर मैं तो हमेशा कहूँगी कि माफ़ कीजिए, अगर कोई आ रहा है लौट कर तो उसे हमें माफ़ कर देना ही चाहिए। हायरोफेंट, आप दोनों का रिलेशनशिप का फ्यूचर यहाँ पर निकल कर आया है। इस व्यक्ति की वापसी ऐसी हो रही है जिसमें फिर मुड़कर वापस जाना नहीं है, मतलब ये वन टाइम बैक वाली एनर्जी है कि अब जो है ये व्यक्ति दोबारा लौट कर उस जगह पर नहीं जाएगा जिस जगह को ये छोड़कर आपके पास आ रहा है। इस व्यक्ति का अल्टीमेट भाग्य जो है, इस व्यक्ति का जो लास्ट का जो फाइनल डेस्टिनेशन है वो आप ही हो, क्योंकि ईश्वर ने आप दोनों को यहाँ पर एक करने का फैसला लिया है, एक करने का वादा यहाँ पर ईश्वर ने ले लिया है। You are going to get love marriage with this person. इस व्यक्ति के साथ आपकी लव मैरिज ईश्वर करवा रहे हैं और ऐसे करवा रहे हैं कि चाहे फिर थर्ड पार्टी आप दोनों की ब्लेसिंग के लिए सामने आए ना आए, आप दोनों को आशीर्वाद देने के लिए आए ना आए, आपके पर्सन से हो सकता है कि सारे तमाम रिश्ते नाते थर्ड पार्टी तोड़ दे, पर यह व्यक्ति ऐसे आ रहा है कि फिर कभी रिटर्न होकर इनके पास नहीं जाएगा, ये आपका ही होकर रहने वाला है। एट ऑफ फायर आया है, यानी कि एट ऑफ वैंड्स की एनर्जी है जो ये बताती है जितना इसने इग्नोर किया है वो सारी चीजें अब जो है खुल रही है। ये व्यक्ति कम्युनिकेशन के लिए तैयार है, ये व्यक्ति आपसे बात करने के लिए तैयार है, शेयर करने के लिए तैयार है। बाधाएं हैं, इस व्यक्ति को थोड़ा डाउट भी है, कंफ्यूजन भी है कि कैसे चीज़ों को ठीक किया जा सकता है, तो आपके साथ कुछ जो है सजेशंस ये व्यक्ति लेगा, आपके साथ मिलकर जो है ये व्यक्ति कोई ना कोई तरकीब निकालेगा, क्योंकि तरकीब निकालने का और थर्ड पार्टी को छोड़ने का कार्ड यहाँ पर आ भी चुका है, यानी कि कम्युनिकेशन गैप या ब्लॉकेजेस वाला गैप जो है, नो कॉन्टैक्ट वाला जो सिचुएशन आप दोनों के बीच में है वो जो है आज की रीडिंग खत्म कर रही है। साथ ही साथ स्ट्रेंथ का कार्ड आया है, मतलब जितनी लूप होल्स होती है ना, जितनी भी कमियां थी या जितनी भी कमजोरियां थी ना, वो यहाँ पर हट रही है। देखो स्ट्रेंथ यानी कि इनकी मजबूती, एक मजबूत बेस लेकर, मजबूत इरादों के साथ, मजबूत फैसले के साथ। चैरिट भी आया है, है ना, जो ये बताता है कि वन टाइम आया है, नो रिटर्न बैक आया है, अब वापसी नहीं, बस अब जो है आपके साथ ही आगे कदम, आपके साथ हर फैसला, आपके साथ मंजिलों को पाना, आपके साथ सपनों को पूरा करना, आपके साथ इसकी ग्रोथ भी है, ये भी मैं आपको बता दूं। आपके साथ ये व्यक्ति बहुत आगे तक जाएगा, बहुत सक्सेस हासिल करेगा, बहुत पैसा कमाएगा, ये व्यक्ति रूल करेगा, रूलर है ये व्यक्ति।
आप समझ रहे हो, इस व्यक्ति को अगर हम देखें ना, इस व्यक्ति को थोड़ा सा गाइडेंस, अगर किसी का सच्चा साथ और प्यार मिल जाए ना, तो ये व्यक्ति कुछ भी हासिल कर सकता है। इतनी पावर इस व्यक्ति के अंदर है, रूलर होने के लिए पैदा हुआ है ये व्यक्ति, पर इसे इस आपका साथ नहीं मिल पाया, या फिर कह लीजिए कि इस व्यक्ति ने आपके साथ की कदर नहीं की, आपको समझ नहीं पाया, इसीलिए ये व्यक्ति आज भटक रहा है। तो कम्युनिकेशन यहाँ पर चैरिट यानी कि आपके लिए और आपके साथ ये व्यक्ति अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ेगा, वो सारे पावर्स भी गेन करेगा जो इसे डरा रही है, धमका रही है, रोक रही है, आपसे अलग होने पर मजबूर कर रही है, डर ने जो है पकड़ रखा है, डर के साए में जी रहा है। तो वो सारे के सारे नेगेटिव जितनी भी एनर्जीज है इस व्यक्ति के अंदर, वो सारी पॉजिटिविटी में ईश्वर बदल रहे हैं। क्यों बदल रहे हैं? क्योंकि ईश्वर जानते हैं कि आप दोनों का आ, क्या है फ्यूचर, आप दोनों का फ्यूचर है साथ जिंदगी बिताना, और जो इन्होंने आज तक आपके साथ किया है, बुरा बिहेव, बुरा बर्ताव, आपको आपके साथ जो भी नालायकीपन इस व्यक्ति ने किया है, उन सारी चीजों में सुधार भी होगा, क्योंकि हायरोफेंट हमेशा गुरु के संरक्षण में, गुरु से जाकर लेसन लेने की एनर्जी होती है कि गुरु जो हमारे ईश्वर है, है ना, वो इस व्यक्ति को बिल्कुल सुधारने का जिम्मा इन्होंने लिया है। ठीक है, तो ऐसी है आपकी रीडिंग जहां पर ये व्यक्ति दुखी भी है आज, दर्द में भी है, तकलीफ में भी है, मिस भी कर रहा है, अपने किए पर पछता भी रहा है। सामने जो इनकी जिंदगी है उसमें जो है कुछ करने का इन्होंने अठोट निर्णय भी ले लिया है, और कुछ निर्णय में इसे कंफ्यूजन होगी तो वो आपके साथ आकर आपकी भी राय लेगा, आपसे भी सजेशंस लेगा कि ऐसी चीजें चल रही है, अब हमें क्या करना है, क्या तुम कुछ इसमें अपनी जो है राय दे सकते हो, या तुम्हारी तरफ से तुम क्या कर सकते हो, मैं क्या करूं। इस तरीके के जो है आप दोनों के बीच में एक बहुत अच्छा कम्युनिकेशन होता हुआ यहाँ पर नजर आया है, because we have the card of communication here. तो चलिए अब देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से क्या है। कुछ कार्ड्स गिरे हैं गाइस। पॉलिटिक्स नंबर सात यहाँ पर आया है, या तो आपके साथ इस व्यक्ति ने ये किया है, घिनौनी हरकतें, घिनौनी चाल, घिनौना जो है आपकी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़, या फिर हो सकता है कि कुछ और लोगों ने आकर ये पॉलिटिक्स आपके साथ की है। नंबर सात की एनर्जी कभी भी मुझे अच्छी नहीं लगती है TAROT में, ये हमेशा या तो प्रॉब्लम्स को, दुविधाओं को, संकट को, इग्नोरेंस को दिखाती है। तो सात का ये कार्ड हमेशा बुरा ही कुछ लेकर आता है। तो आपके ज़िंदगी में भी जो जो भी खेल खेला गया है उसका तो नतीजा यही है कि इस व्यक्ति को उस खेल से बहुत बड़ा सबक ईश्वर दे रहे हैं। और जो खेल इसने खेला है ना, उसी में इस व्यक्ति को हारना पड़ रहा है। क्यों हारना पड़ रहा है? क्योंकि जिस व्यक्ति के साथ पॉलिटिक्स किया, उस आप खुद एक बार इसे फील करो ना कि जिस व्यक्ति की जिंदगी बर्बाद की, जिस व्यक्ति के साथ घिनौनी चाल चली है ना, उसी के शरणों में अगर कोई व्यक्ति आ रहा है तो किस मुंह से आएगा और कैसे आएगा, है ना। तो यही इस व्यक्ति के लिए सबसे बड़ी सबक या यही इस व्यक्ति का सबसे बड़ा कर्मा होगा कि इसे जो है आपके सामने ईश्वर लाएंगे और आपको जो है हिसाब करने के लिए, इस व्यक्ति का हिसाब किताब करने के लिए आपके ही जिम्मे जो है इस व्यक्ति को छोड़ा जाएगा। समझ रहे हो? तो किसी की जिंदगी के साथ कभी भी इस तरीके की घिनौनी हरकतें आप भी मत करो। मैं आपको भी कह रही हूँ ना कि आप भी किसी के मन के साथ, भावनाओं के साथ मत खेलो कि मेरे साथ तो प्यार किया, धोखा दे दिया, अब जो है मैं भी वैसा ही करूंगी। ऐसा कभी किसी के साथ नहीं करना है। मुझे सिर्फ एक कार्ड लेना था, पर मैं ऑलरेडी सफल करते चली जा रही हूँ, तो एक और ले ही लेते हैं। माइंड, यहाँ पर माइंड का कार्ड आया है जो ये बताता है, देखो दिमाग तो बिल्कुल चकरा गया है, दिमाग में कुछ नहीं है इस व्यक्ति के। बहुत सारी आ, कहते हैं ना कि दिमाग ऐसा ऐसी अवस्था में है जहाँ जहाँ पर कान तो सुन रहे हैं पर दिमाग उसे प्रोसेस नहीं कर पा रहा, होठ तो बोलने के लिए तैयार है पर दिमाग उसे ऑर्डर नहीं दे रहा। मतलब दिमाग का जो कोना है ना, दिमाग का कोना बिल्कुल ठप पड़ गया है आपके इस व्यक्ति का, आपके इस पर्सन का। चलिए इस डेक से देखते हैं आपके लिए गाइडेंस क्या है। चेंज your focus. आपसे कहा गया है कि आप शायद एक ही चीज़ पर अटक गए हो, अटके पड़े हो, उस चीज़ से दाएं बाएं ऊपर नीचे सोच नहीं पा रहे हो, कुछ कर नहीं पा रहे हो। तो ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि ज़रा सा अपना ध्यान कहीं और लगा कर तो देखो, क्या पता वहां पर कुछ और है आपके लिए, है ना। आपको ईश्वर एक जगह पर नहीं देख पा रहे हैं। एक यहाँ पर देखो आपके पर्सन की भी वही एनर्जी है, five of cups, five of cups, ये भी वही एनर्जी है, है ना, कि एक चीज पर ध्यान लगाकर, रट्टा लगाकर पड़ गए हो, पीछे पड़ गए हो, तो बस उसी के बारे में चौबीस घंटे धुनी बजा रहे हो कि मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए। और आपकी हालत अवस्था भी वही ईश्वर को नजर आती है कि आप भी किसी एक चीज के पीछे पागल बने हो, पागल बनकर जो है जिंदगी जी रहे हो। So please change your focus, अपना ध्यान, अपना फोकस, अपना कॉन्सेंट्रेशन, अपना लगाव, अपनी इच्छा दूसरी जगह पर भी जो है एक बार डाइवर्ट करने के लिए कहा गया है। समझ गए? Divert your focus, divert your position.
Third eye chakra, oh my god. तो यहाँ पर थर्ड आई चक्रा नंबर सिक्स, फाइव और सिक्स इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो थर्ड आई चक्रा का मतलब ही यही होता है अवेकनिंग। जो चीज़ें हम आ, कहते हैं ना कि इंसान अपनी आंखों से सब कुछ देखते हैं, पर जो चीज़ें हमें नहीं दिखती है वो क्यों होती है? क्योंकि हमारा थर्ड आई चक्रा ब्लॉक होता है, बंद होता है। हमें चीज़ें दिखती है जो उसे ही हम सही मान लेते हैं। हम ईश्वर के नज़दीक नहीं जाते, ईश्वर के साथ हम संपर्क नहीं करते, है ना। गलत को सही, सही को गलत, इसी चक्कर में कई लोगों की ज़िंदगियां बर्बाद हो जाती है कि हम पहचान नहीं पाते क्योंकि हमारी स्पिरिचुअल अवेकनिंग नहीं हुई होती। शायद आपकी ज़िंदगी में भी कुछ ऐसा ही घट रहा है गाइस कि आपकी अवेकनिंग नहीं हुई थी, आप भी चीज़ों को नज़रअंदाज कर रहे थे, इसी वजह से बार बार धोखा खाते हो, इसी वजह से बार बार लोग आपको आपके साथ जो है इस तरीके की नालायकी, पॉलिटिक्स, राजनीति करके चले जाते हैं। बिकॉज आप जैसे खुद हो वैसा ही दूसरों को देखते हो, जैसा आपका नज़र है वैसा ही नज़रिया आप दूसरों के लिए रखते हो, जो कि सही नहीं है। तो आपकी जो है इस वक्त थर्ड आई चक्रा की ओपनिंग कर रहे हैं ताकि अब आपकी ज़िंदगी में कोई भी जो है दुष्प्रभाव ना पड़े, बुरे लोग आपकी ज़िंदगी में आ भी रहे हैं तो आप उन्हें पहचान सको। फैसला लेते वक्त आप जो है अपने दिमाग का, अपनी सोच का, अपनी अंतरात्मा का आप इस्तेमाल कर सको ताकि आपकी ज़िंदगी परेशानियों से बच सके और ऐसे घिनौने लोगों से भी बच, आप खुद को बचा सको, प्रोटेक्ट कर सको। तो थर्ड आई चक्रा आपकी ओपनिंग यहाँ पर हो रही है। चलिए देखते हैं इस आ, इस डेक से कि आपके पर्सन को आप में क्या अच्छा लगता है या क्या लाइक करते हैं या क्या पसंद करते हैं। एक कार्ड मैं यहाँ से ले रही हूँ आपके लिए। I love you for always being so supportive. Number 31 की एनर्जी यहाँ पर आई है। तो क्या आपने इनको आ, बुरे समय में, बुरे वक्त में, इनके दुख वाले दिनों में, जब ये व्यक्ति असहाय था, जिस जब इस व्यक्ति को किसी का साथ नहीं मिल पा रहा था, क्या आपने इस व्यक्ति की मदद की थी गाइस, सपोर्ट किया था? चाहे किसी भी किसी भी फील्ड में हो, है ना। ज़रूरी नहीं कि इंसान सिर्फ प्यार करता है। कई लोग प्यार के चक्कर में ना अपनी जायदाद, ज़मीन <laughs> जायदाद तक जो है बेच देते हैं, अपनी जमा पूंजी तक इन्वेस्ट कर देते हैं ताकि उसको किसी चीज़ की कमी ना हो। बिजनेस में सपोर्ट कर दिया, है ना, पॉकेट मनी नहीं है तो पॉकेट मनी दे दिया, कहीं पर इन्वेस्ट करना है तो इन्वेस्ट कर दिया। यहाँ तक कि आप में से तो कुछ लोग ऐसे भी यहाँ पर नजर आते हो कि आपने तो इनके कपड़े तक, जो कहते हैं ना कि ये जो पहनता था वो तक जो है आप खरीद कर ला कर देते थे। इतना जो है आपने मतलब हर चीज़ में जिस जिस चीज़ की इसको कमी महसूस हुई है या इसको ज़रूरत हुई है, आपने इस व्यक्ति को हमेशा साथ दिया है, सपोर्ट किया है, ऐसा दिख रहा है यहाँ पर गाइस। तो ये व्यक्ति उन चीज़ों को भूल नहीं पाया है।
ये व्यक्ति उन चीज़ों को बहुत याद भी करता है कि कितना आपका साथ और सपोर्ट मिला है, और वहीं पर ये इंसान कभी भी जो है आपके सपोर्ट के लिए खुद को तैयार महसूस ही नहीं करता था। हमेशा जो है खुद को आपके सामने जो है कमज़ोर ही महसूस किया है इस व्यक्ति ने। पर कोई बात नहीं, बहुत सारी रुकावटें खुलने वाली रीडिंग आज की निकल कर आई है और ये खुलेगी भी, समझ गए। तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो कुछ टूटे हुए दिलों के पास इस रीडिंग को भेज दो शेयर करके, ताकि उनको हीलिंग मिल सके, है ना। इतना तो आप कर सकते हो। इतना कहते हुए चलिए अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।